बैंगन बहुत सारे लोगों के फेवरेट सब्ज़ी होता है और बैंगन से बहुत सारे डिश भी हम बनाते हैं। आज मैं यहाँ पे बहुत ही इजी रेसिपी शेयर कर रही हूँ जिसको हर कोई बना सकता है। Hello friends, welcome to multi kitchen. मैं हूँ गीत, मल्टी किचन में आप लोग को स्वागत है। आज मैं बैंगन से बनने वाले दही बैंगन की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। यहाँ पे मैं छोटे छोटे बैंगन ली है और इसको इस तरह से कट कर रही हूँ, चार पीसेस में स्टीम के साथ कट कर रही हूँ। यहाँ पे आप बड़े वाले बैंगन भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन छोटे वाले बैंगन से हम जब दही बैंगन बनाते हैं तो ये बहुत अच्छा लगता है और इस तरह से हम शेप दे के बना सकते हैं। आप भी अपने हिसाब से कट करके इसको बना सकते हैं। यहाँ पे मैंने चार बैंगन ली थी और इसको इस तरह से कट करके चार पीसेस पे एक बैंगन को कट कर ली है। अब इस, इसको एक बाउल में निकाल देती हूँ। सारे बैंगन को निकाल के इसमें मैं पहले मसाला ऐड करूँगी। यहाँ पर मैं मसाला में हाफ चम्मच नमक डाल दी। पहले हम सारा मसाला डाल के बैंगन को मैरिनेट करेंगे और थोड़ी देर के लिए इसको रख देंगे दस मिनट के लिए। फिर जाके इसको हम फ्राई करेंगे। यहाँ पे हाफ चम्मच हल्दी डाल दी और हाफ चम्मच यहाँ पे रेड चिली पाउडर यानी कि लाल मिर्च पाउडर डाल दी और यहाँ पे ये एक चुटकी गरम मसाला डाल दी, यानी कि एक टीस्पून गरम मसाला और एक टीस्पून यहाँ पे मैं जीरा पाउडर डाल दी और इस सबको अच्छे से बैंगन के साथ मिला के रखूँगी दस मिनट के लिए। सडनली फ्राई नहीं करूँगी, इसको रख दूँगी। यहाँ पे मैं पैन पे तेल बिठा ली, तेल ले ली। इसको आप डीप फ्राई भी कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे मैं सैलो फ्राई करूँगी, डीप फ्राई नहीं करूँगी। अगर आपको चाहिए तो आप डीप फ्राई कर सकते हैं। इस टाइम पे मैं हमारी फ्लेम को मीडियम रख रही हूँ, क्योंकि ये बैंगन है, लो फ्लेम में हम बैंगन बना नहीं सकते, हाई फ्लेम बना सकते हैं, नहीं तो हम मीडियम फ्लेम पे बैंगन बनाएंगे। हमारे बैंगन अच्छे से कलर हो जाए और अच्छे से क्रिस्पी बन जाए तब जाके हम इसको निकाल सकते हैं। तब तक हम इसको ढक कर करेंगे। अगर डीप फ्राई करेंगे तो हमको ढकने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे मैं सैलो फ्राई कर रही हूँ, इसलिए मैं बैंगन को ढक रही हूँ। ये अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाए और अच्छे से पक जाए तब जाके मैं इसको निकाल दूँगी। जी हाँ दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल में नए हो तो एक सब्सक्राइब कर दीजिए और मेरी वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर कीजिए।
यहाँ पे हमारे बैंगन बन चुका है। यहाँ को, यहाँ पे मैं हमारे बैंगन को निकाल रही हूँ। ये बहुत ही इजी रेसिपी है। दही से हम बहुत सारे रेसिपी बनाते हैं, बैंगन से भी बनाते हैं। दही और बैंगन को मिला के ये बहुत बढ़िया रेसिपी है। यहाँ पे मैं तड़का के लिए वही पैन में जो तेल बचा था वही पैन में तड़का लगाऊँगी। यहाँ पे मैं लाल मिर्च ले ली साबूदाने वाले और यहाँ पे राई डाल दी। राई यानी कि मस्टर्ड एक टीस्पून डाल दी। राई में बहुत अच्छी खुशबू होती है। और यहाँ पे मैं थोड़ी सी फेनुग्रिक सीड यानी कि मेथी दाना डाल दी इसमें। और ये दो हरी मिर्च और थोड़े से अदरक का टुकड़ा डाल दी। इस सबको मिला के अच्छे से फ्राई करूँगी। और यहाँ पे ये करी पत्ता भी डाल दी। हम करी पत्ता दही में डालते हैं तो करी पत्ता की खुशबू बहुत अच्छी होती है और हमारे दही भी बहुत टेस्टी बनती है। पे मैं बाउल पे दही ले ली। दही आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। यहाँ पे मैं है, आप चाहे तो मोटा वाला दही बना सकते हैं। यहाँ पे मैं पहले चीनी डाल दी। यहाँ पे मैं दही में नमक डाल दी। नमक नमक आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। और ये जीरा और लाल मिर्च की भुने हुई जीरा और लाल मिर्च की पाउडर है। इसको दही में मिला के अच्छे से दही को मिक्स कर ले ताकि ये अच्छी वाली टेस्ट आ जाए।
दही के साथ।
यह बन चुका है हमारा दही और इसमें ये फ्राइड वाले बैंगन को मैं दही में डाल दी। अच्छे से इसको डाल दी। अब इसमें मैं हमारा तड़का मिलाऊँगी। तड़का ऊपर डालूँगी। ये मैंने तड़का भी डाल दी। देखिए दोस्तों कितनी अच्छी रेसिपी है। बहुत जल्दी फटाफट बन जाता है। इस तरह के दही बैंगन हम लंच या डिनर में अच्छे से ले सकते हैं। अगर ये रेसिपी आपको पसंद आए तो लाइक, कमेंट, शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर।